हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रही है Tissu Aid Tablet के बारे में, जो कि एक जाइडस कंपनी की आती है। इस टेबलेट का आपके पशु में क्या काम है, kitni dose आपको deni chaiye, क्या बेनिफिट है, हालांकि बट इसका उपयोग इंजेक्शन से भी बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। यदि आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत हो जाए तो किस तरह की दिक्कत में ये टेबलेट पशु में दी जाती है, पूरी डिटेल से बताऊंगा। तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पूरी देखेंगे आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा Tissu Aid Tablet के बारे में। देखो जो ये टेबलेट होती है इसके अंदर सबसे पहले मैं बताता हूँ कि इसके अंदर कंटेंट्स क्या होते हैं। इसमें ब्लेंड ऑफ जो आपको दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर भी दिख रहा है, ProteolyticEnzymes derived from plant से लिए गए हैं, फंगल एंड बैक्टीरियल सोर्स हैं एंजियोमाइटिक, जो कि आपके पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है, क्योंकि इसमें इस तरह है कि एंजाइम लिए गए हैं जो कि प्लांट से लिए गए हैं और जो आपके पशुओं के लिए इम्यूनिटी का भी काम करते हैं। साथ साथ इम्यूनिटी यानी आपके पशुओं की रोग प्रतिरोधक शक्ति भी ये जो टेबलेट है ये बढ़ाती है। किस तरह की दिक्कत में, यदि आपके पशुओं में किसी भी तरह का यदि घाव हो गया, ऑल टाइप्स ऑफ Wounds, यदि किसी भी तरह का यदि आपके पशु में घाव है, ओपन है, खुला है, घाव है, डेड सेल उसमें बनी हुई है यदि आपके पशुओं में और वो ठीक नहीं हो पा रहा है। आपने देखा होगा कि बहुत से इस तरह के जो पशुपालक हैं या जो वेटरनरी असिस्टेंट हैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज में रहते हैं कि हम हमारे पशुओं को किस तरह की जो टेबलेट दें ताकि पशुओं में जो ओपन घाव है वो अच्छी तरह से सही समय पर भर सके। यदि आपके पशुओं में किसी भी तरह की जो यदि दिक्कत यदि आपके घाव से संबंधित हो गई है तो भी आप इस टेबलेट का प्रयोग अपने पशुओं में कर सकते हैं। जिस प्रकार से यदि आपके पशु में एफएमडी हुई है और एफएमडी की वजह से कई इस तरह के घाव हो जाते हैं जिनको भरने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, चाहे वो और मुंह के अंदर हो या आपके पशुओं के अंदर शरीर के कहीं पर या खुर में हो, उसकी वजह से तो भी आप इस टेबलेट का प्रयोग अपने पशुओं में ओरली कर सकते हैं। इसके अलावा इसका उपयोग यदि आपके पशुओं में किसी भी तरह की जो अडर से संबंधित, यदि जिस प्रकार से यदि आपके पशुओं में अडर में यदि फाइब्रोसिस हो गया है, उसकी वजह से यदि आपके पशु का जो अडर यदि कट करके गिर गई है, यदि वहाँ पर बहुत ज़्यादा घाव यदि आपके पशु में हो गया है तो वहाँ पर अडर की टिश्यू वापस बनाने के लिए यानी उसको को बनाए रखने के लिए इस Tissu Aid Tablet का प्रयोग किया जाता है। यानी किसी भी तरह का यदि मेस्टाइटिस की वजह से यदि आपके पशु में घाव हुआ है कहीं पर भी, तो उस स्थिति के दौरान भी इस टेबलेट का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि फाइब्रोसिस यदि आपके पशु में जब हो जाता है अडर व टीट के अंतर्गत, यदि वहाँ से वो कट करके नीचे गिर जाते हैं तो उसको घाव को भरने के लिए वहाँ से यदि से जो स्किन की टिश्यू बनने के लिए बहुत ज़्यादा समय लगता है और उसमें इंजेक्शन भी इतने काम नहीं करते, बट उस कंडीशन के अंतर्गत इस Tissu Aid Tablet का प्रयोग उन पशुओं में करवाया जाता है और रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा आपके पशु में देखने को मिलता है। यदि आप अपने पशुओं का किसी कारणवश यदि उसका ऑपरेशन करवाया है, यदि सर्जरी यदि आपने अपने पशुओं की करवाई है, तो उस घाव को भरने के लिए भी आप इस Tissu Aid Tablet का प्रयोग अपने पशुओं में करा सकते हैं। यदि आपके पशु में किसी भी तरह की यदि शरीर के अंतर्गत सूजन आ गई है या वहाँ पर यदि पानी भर गया है, पानी भरने की अवस्था है, जिस प्रकार से एडिमा की यदि आपके पशु में दिक्कत भी हो गई है, तो उस कंडीशन के अंदर भी इस Tissu Aid Tablet का प्रयोग अपने पशुओं में करवाया जाता है। यदि आपके पशु में शरीर पर कहीं पर भी इस तरह की सूजन आ गई है तो उस स्थिति को से आप अपने पशु को जल्दी उबारने के लिए इस Tissu Aid Tablet का प्रयोग अपने पशुओं में करवाया जाता है। अब आप कहेंगे कि जो ये Tissu Aid Tablet है ये इसी तरह से काम करती है जिस तरह से आपने Cholymbi Bolus के बारे में बताया था, जो मैंने आपको Cholymbi Bolus के बारे में बताया था। हालांकि ये Cholymbi Bolus से कई गुना बेटर रिजल्ट आपके पशुओं में देती है, क्योंकि इससे जो कोलंबी है इससे भी बेटर रिजल्ट आपको इस Tissu Aid Tablet को में देखने को मिलता है। एक और बताना चाहता हूँ कि यदि आपका पशु कहीं पर भी यदि चोट खा करके आ गया है या कहीं पर फट गया है, उसके बहुत ज़्यादा यदि आपके पशु में घाव हो गए हैं और वो आप यदि कई लंबे समय तक आप एंटीबायोटिक टेबलेट वह प्रयोग कर रहे हैं, फिर भी आपके पशु का जो घाव है वह प्रॉपर नहीं बन रहा है, वहाँ पर स्किन है वो प्रॉपर नहीं बन पा रही है, घाव भरने में समय लग रहा है, तो उस स्थिति के दौरान आप इस टेबलेट का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इसी तरह यदि आपके पशुओं में जिस प्रकार से थनैला मेस्टाइटिस है, मेट्राइटिस है, या उसकी वजह से यदि आपके पशु में दिक्कत आ गई है तो भी उसकी वजह से यदि आपके पशु में सूजन है तो भी आप इस टेबलेट का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं, उसमें भी आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। रही बात इस टिश्यू एड की जो डोज की, तो यदि आपका जो लार्ज एनिमल्स हैं, जो बड़े पशु हैं जिनका बॉडी वेट 300 केजी से यदि ज़्यादा है, तो आप ये तीन टेबलेट एक साथ, जो एक पत्ते में ये छः टेबलेट आती हैं, तो इनमें आप तीन टेबलेट आपको सुबह और तीन टेबलेट आपको शाम को, यानी छः टेबलेट आपको पर डे में, तीन सुबह तीन शाम को, लगातार आपको पाँच दिन तक ये प्रयोग अपने पशुओं में करवानी ही करवानी है यदि आपको इस तरह की यदि दिक्कत देखने को मिल रही है। इसी तरह से यदि आपके जो छोटे भेड़ बकरियां हैं उनके अंतर्गत आप इस टेबलेट का प्रयोग एक टेबलेट सुबह और एक टेबलेट शाम को लगातार आप वही तीन से पाँच दिन कंटिन्यूटी आप अपनी भेड़ बकरियों में भी यदि इस तरह की यदि दिक्कत हो रही है तो भी आप इसका प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं।
एक और बताना चाहता हूँ कि आपने इस तरह के घाव देखे होंगे जो इन बहुत गहरे घाव होते हैं और वो आपको दिखाई नहीं देते हैं। ऐसा लग रहा है कि ऊपर से स्किन आ रही है, लेकिन नीचे से क्या होते हैं कि उसके अंदर हवा भरी रहती है। इस तरह के घाव को भरने के लिए भी इस टेबलेट का प्रयोग किया जाता है। यदि आपका पशु जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि कई बार यदि आपका पशु सींग तोड़ा लेता है और उसके अंदर बहुत ज़्यादा गहरा घाव हो जाता है, तो उसके भरने के लिए भी आप इस Tissu Aid Tablet का भी प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि उसके अंतर्गत बहुत ज़्यादा गहरा घाव होता है और उसमें आप कई तरह की जो आप एंटीबायोटिक और एनाल्जेसिक इंजेक्शन यदि आप लंबे समय तक यदि प्रयोग करते हैं तो उसमें कई बार दिक्कत भी आपके पशु में हो जाती है और आपका पशु का घाव इतना जल्दी नहीं भर पाता है। तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस टेबलेट का प्रयोग है, Tissu Aid Tablet का प्रयोग अपने पशु में करवा सकते हैं, उसमें भी आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। कहने का मतलब है कि इसी Tissu Aid Tablet का आपको किसी भी तरह का घाव हो, किसी भी तरह की सूजन हो, और यदि आपके पशु में जल्दी हीलिंग के लिए और जल्दी वहाँ पर भरने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। रही बात इसकी एमआरपी की, जो जो छः टेबलेट आती हैं वो लगभग एक सौ चालीस रुपये के लगभग छः टेबलेट आती हैं, लेकिन बेनिफिट आपको अच्छा देखने को मिलता है। यदि आपको Tissu Aid Tablet पर यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो उनसे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं, पशुपालक हैं, उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सकता है आप इसको शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय इस चैनल पर ऐसे ही लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।